आज हम बनाएंगे सबसी मठकी पल्ली का सालन ये तो घर पे हर भर पे बनता है ये मेरी तरीक से आप देख लीजिए इसको हिंदी में गवार बोलते हैं मजाक में इसको अनेजुकेटेट बीन्स बोलते हैं चलिए इसको बनाने के लिए किंसी संग जरूते हैं देख लेते है एक बड़ा सा टमाटर को काटके रख लिया है नमक है एक मीडियम पैस को काटके रख लिया है बारिक से हरा धनिया है जीरा है लिया है हल्दी हर इमिच आप अपने टेश्ट के साब से ले लीजिए मैं दो से तीन काटके रख लिया है इसको हम रामतिल का बुक्ता बोलते ह यानि की रामतील ऐसे होते हैं इसमें मैंने लहसन डालके पॉडर बनाके रख लिया है यह सालनों में भूती अच्छा लगता है टेस्ट इसका देखिए मटकी पली यानि के गवार की सब्जी इसको थोड़ा में काटके रख लिया है चलिए इसको बनाएंगे कुकर में दो से तीन टेपिल स्पून जितना आयल डालेंगे इसमें वण टीज्पून जितना जिरा डालके इसके थोड़ा तड़कने के लिए छोड़ेंगे गटीवी प्यास को डालके गोर्डल ब्रोन नहीं करना है सिर्फ कलर बदलने तक इसको अच्छे से पका लेना है इसमें मटकी प श्पुन भर्के नमक डालेंगे यहां आदा कीलौ गवार है इसको अच्छी से करे़ोगे। आर कटे हुय 150 गवार। तमाटर छी कि सबस्फिन हुआ ए थोड़ा सा पक्निस देँ थोड़ा ही ज्यादा नहां होपनी तीन nin Elle's चितने पाई हमारी गवर की सबजी बन के तयार है अच्छे से पग भी गया है अब इसमें रामतिल का बुक्टा दाल देंगे इसको दालने के बाद पकाना नहीं है सिर्फ दालके मिक्स कर लेना है और हरादनिया कटा हूँ हरादनिया दालके मिक्स करके इसको डिशोट कर लेंगे ये जव भोती भेतरिंग बनता है इसका सालन, आप जरूर ट्राइ करें रामतिल के साथ, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर किजिए, अल्ला हाफीश